हेई गाइज, वेल्कम तो मैं चैनल मॉमाज यामीला, होप यह लब फाइन दूइंग वेल, आज हम बनाने जा रहे हैं चाहिनीज बाव, बाव एक डंपलिंग है, या आटे में आप अपने चॉइस का फिलिंग भरके उसे स्टीम करिये, और आज हम बनाएंगे दोनों ओपन और क्लोजड बावज, और ट्रस्ट वी यह बहुत ही टेस्टी है, सो विदा उटरी दिले, जस्ट अट्स बगिन दब विडियो, सबसे पहले एक राज की बोल में हमें यहाँ पर लेना होगा, दो टीस्पून यीस्ट, टेबल स्पून पीसी हुवी शक्कर, और उसमें हम तीन चौथाई कप याने थ्री फोर्थ कप ऑफ थोड़ा सा गरम पानी, पानी को मैंने माइक्रोवेव किया है 30 सेकेंड के लिए, सारी चीज़े मिक्स करके हमें उसे फॉर्मेंट करने के लिए 12 से 15 मिनिट के लिए एक गरम जगपर रख देना है, यहाँ पे हम ले रहे है दो कप मैदा, उसमें हम डालेंगे आधी चम्मत जितना बेकिंग पाउडर और हमें दोनों चीज़ों को अच्छी तरह से चान लेना है, यह हमारा यीस्ट वाला पानी बहुत अच्छी तरह से फॉर्मेंट हो गया है, उसे भी हम आटे में डालेंगे और अच्छा आटा ब हम बाद में ही डालेंगे, यीस्ट के साथ मिक्स नहीं करेंगे, आटे को हमें गरम जगा पर फर्मेंटेशन के लिए दो घंटे के लिए छोड़ देना है, अब हम देख लेखते हैं हमारा पीनट सॉस कैसे बनता है, मिक्सेज़ार में हमने लिया है, आधा कब हुनी हुई म अधा कब से थोड़ा कम हमने लिया है पानी, अच्छी तरह से ब्लेंड करकी हमने एक बहुती अच्छा पीनट सॉस तयार कर लिया है, लेते हैं कश्मीरी लाल मिर्ची की पेस्ट इससे हमें फिलिंग में यूज करना है, साथ से आट कश्मीरी लाल मिर्च ली है, हमने उसम गरम पानी में भिगो दिया है, और मिक्सर ग्राइंडन में बहुती कम पानी के साथ उसे ग्राइंड कर लिया है, तो ये हमारी कश्मीरी लाल मिर्ची की पेस्ट रेडी हो गई है, अब हम बना लेंगे हमारा बाव का फिलिंग, तो उसके लिए एक पैन में हमने यहां पे लिया है तीन टेबल स्पून ते और उसमें हम डालेंगे बारीक कटा हुआ छे टेबल स्पून लेसुन, आप यहां पे चॉपर का भी यूज कर सकते हैं, छे टेबल स्पून हमने बारीक कटा लेसुन डाला है, और हम डालेंगे एक टेबल स्पून बारीक कटा हुआ अधर पेस्ट डाल देनी है और वापस सारी चीजों को अच्छी तरह से सौटे कर लेना है या थोड़ा हलका सा उसे भून लेना है हमारी गैस की फ्लेम लो होनी चाहिए जादा फास्ट फ्लेम पे हमें ये काम नहीं करना है अच्छी तरह से सारी चीजे सौटे हो जाए फिर हम उसम चिमला मिल्च, कैपसिकम को 2-3 मिनित तक अच्छी तरह से हमें सौटे कर लेना है, यह है एक टीस्पून चिली सौस, यहाँ पे हम डाल रहे हैं 1.5 टेबल स्पून टमैटो सौस, और यह है हमारा 1 टेबल स्पून सौया सौस, यहाँ पे हमने लिया है तीन टीस्पून कौन फ पानी, दोनों चीजों को अच्छी तरह से हमने मिक्स कर दिया है और उसे भी हम यहाँ पे डाल रहे हैं, सारी चीजों को अच्छी तरह से हमें मिक्स कर लेना है, यहाँ पे हमने लिया है हरे प्यास का सफेद वाला पार्ट, यह नियरली 1 फोथ कप है और यह हरे प्यास का ह सारा वाला पार्ट सारी चीजों को हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है यहां पर हम और डालेंगे दो टीबल स्पून चॉप किया हुआ लैसोन और आधी टीबल स्पून चॉप किया हुआ अध्रक बन फॉर्ट टी स्पून काली मेरी पाउडर और यह है निरली एक से पड़ी तो आप आधी चमच तक शक्कर भी इसमें एड़ कर सकते हैं यह है पाव किलो पनीर 250 ग्राम्स अफ पनीर जिसे हमने बहुत बारिक टुकडों में काट लिया है उसे भी हम डाल देंगे और वापन सारी चीजों को एक से डेड़ मिनिट तक अच्छी तरह से मिक्स क करना है नहीं तो हमारा पनीर फिर बहुत चुई हो जाएगा बस थोड़ा सा मिक्स करके हमें गैस को बंद कर देना है उपर से वापस हम थोड़े हरे प्यास से गानिशिंग करेंगे और फिर हमारे फिलिंग को इन दूसरे बोल में निकाल देंगे तो यह हमारा बाव का फि बनाने के लिए हमें बेकिंग पाउडर और यीस्ट दोनों चीजों की जरूरत पड़ेगी मैं आगे आपको बताऊंगी मैंने एक राउंड बिना बेकिंग पाउडर का बनाया तो वह बहुत फ्लैट बने और वह बहुत सौफ्टर मुलायम भी नहीं बने तो प्लीज आप दोनों चीजों का यूज कर लीजिए आटे में से इस तरह बड़े बॉल बना के हमें उसे अच्छी तरह से रोल कर लेना है थोड़ा सा पहले आप 5-8 मिनिट तक आटे को मल लीजिए ताकि वह मुलायम हो जाए और फिर उसे इस तरह से बेल लीजिए हमें हमारी रोटी न म जैसे ही आटा कम होता जाएगा अब छोटे छोटे राउंज काट पाऊगे फिर हमें बीच में इस तरह बहुत ठीक तरह से तेल लगाना है और हमें फोल्ड कर देना है ये बनेंगे हमारे ओपन बाउस तो बीच में हम तेल लगांके स्टीम करके फिर उसे ओपन कर देंगे तो अगर तेल ठीक से नहीं लगा होगा तो फिर स्टीम होने के बाद वो ठीक से खुलेंगे नहीं एक बार आप तेल लगा के बन कर दें फिर वापस इसे थोड़ा सा बेल ले हलके से बेलिए ज्यादा प्रेशर ना दीजिए हलका हलका आपको उसे वापस थोड़ा बेल ल तो यहाँ पर एक इडली मोल लिया है और यह केले के पत्ते हैं उसे इस तरह गोलाकार में काटके उपर अच्छी तरह से तेल लगा लिया है फिर यह जो ओपन बाव जमने बेले हैं वो उस पर हम रख देंगे चाइना में बैंबू के स्टीमर अविलेबल होते हैं जिनमें य से रेगिलर इडली स्टीम करते हैं वैसे ही एक इडली स्टीमर में पानी गरम हो जाने पर हमारे बाव स्टीम होने के लिए 10 से 12 मिनिट के लिए रख दिये हैं तो यह हमारे बाव स्टीम हो चुके हैं और इसमें मैंने बेकिंग पावडर नहीं डाला था आटे में तो यह फ्लैटिश बने है और जरा भी सॉफ्ट और फ्लफी नहीं बने है अब हम बढ़ते हैं हमारे ओपन बाउस बनाने के दूसरी स्टाइल की और यहाँ पर हमने बेलन का यूज नहीं किया है थोड़ा सा आटा लेकर उसे हाथों से ही इस तरह फ्लैट कर लिया है और वापस बीच में थोड़ा तेल लगा के उसे फोल्ड कर दिया है यह देखें आटे का थोड़ा सा बॉल लीजे उसे फ्लैट कीजे बीच में तेल लगाए थोड़ा सा और फ्लैट कीजे और फिर उसे अच्छी तरह से फोल्ड कर लीजे तो यह हमारे open बाउस बनाने का एक दूसरा तरीका है यह हमारे closed बाउस closed बाउस में हम फिलिंग को पहले से ही अंदर डाल देते हैं और फिर उसे स्टीम करते हैं तो यहाँ पर हमने आटे का एक छोटा सा बॉल लिया है उसे फ्लैट किया है अंदर फिलिंग डाला है और वापस उसे बॉल के शेप में रोल कर लिया है मैं आपको और एक बार बताती हूँ थोड़ा सा आटा लीजिए उसे फ्लैट कीजिए बीच में फिलिंग डालिए और वापस उसे अच्छी तरह आटे से पैक करके एक बॉल का शेप दे दीजिए तो यह हमारे क्लोजड बाऊस भी रेडी है तो यह हमारे जो ओपन और क्लोजड बाऊस है उसे स्टीमिंग से पहले हमें एक से सवा गंटे के लिए फर्मेंटे के लिए दख के छोड़ दिना है एक PT के बाऊस थोड़े फूल भी जाएंगे और फिर हम उसे अच्छी तरह स हमारे इडली स्टीमर में स्टीम करेंगे वापस हमने इडली स्टीमर में इस तरह के लेके पत्ते रखके उपर अच्छी तरह से तेल लगाया है और हमारे दोनों बाउस उस पर रख दिये हैं यानि कि ओपन और क्लोज दोनों बाउस को हमें ऐसे ही स्टीम करने है इडली स्टीमर में पानी को ठीक तरह से गरम करके हमने हमारे बाउस अंदर रख दी तो ये देखिए गाइस हमारे बाउस बहुत ही अच्छी तरह से स्टीम हो चुके हैं और ये बहुत सौफ्ट, फलफी और जाली दार बने हैं आपके बाउस इससे भी अच्छे बनेंगे तो प्लीज गिव दिस अडेफिनेट ट्राइ और आप अपनी चॉइस का कोई भी फिलिंग अंदर भर सकते हैं तो ये बाउस को खोल के आपको उसके अंदर स्टफिंग भरना है और उपर से हम डाल रहे हैं हमारा पीनट सॉस उपर से हम कर देंगे गार्निशिंग पतली और लंबी कटी सबजियों से जैसे के प्यास, बीच रूट, गाजर हरे प्यास के हरे वाले पत्ते और थोड़े से तिल अगर आपको पसंद हो तो वापस आप उपर से थोड़ी सी चतनी भी डाल सकते हैं ये देखिए गाईज, ये बहुत ही इंट्रेस्टिंग और बहुत ही डिफरिक और बहुत ही डिलिशिस रेसिपी है, तो प्लीज इसे ट्राइ कीजे, मेरे वीडियो को लाइक और शेर कीजे और मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजे और ऐसी ही इंट्रेस्टिंग रेसिपीस के लिए मामा स्किचन अप को डाउनलोड कीजे सी ये सोन विच सम मोर नाइस अं गूड रेसिपीस तिल देन गूडबाय और स्टे सेफ